डरो मत कहते कहते अब amethi से लड़ो मत। परिवार के किसी भी सदस्य में ये दम नहीं है कि वो amethi से स्मृति ईरानी जी के मुकाबले में लड़े। मुझे तो कम से कम ऐसा लगा कि कहां फंसा दिया यार, ये उनके मन में था। तो इसको अंग्रेजी में कहते हैं स्केपगोट बनाना। के एल शर्मा जी को शुभकामनाएं। कम से कम राहुल गांधी जी जो दम नहीं दिखा पाए, के एल शर्मा जी दिखा पाएंगे। इनकी राजनीतिक विरासत समाप्त हो चुकी है, इसलिए माताजी भी राज्यसभा के माध्यम से सदन पहुंची हैं और बेटा भी जो है वो Raebareli जैसी सेफ सीट जिसको वो मानते हैं वहां चले गए हैं। amethi से लड़ने की उनकी हिम्मत नहीं। डरो मत कहते कहते अब amethi से लड़ो मत। आज जिस प्रकार से राहुल गांधी ने amethi को छोड़ दिया है और कांग्रेस पार्टी ने बताया है कि प्रथम परिवार के किसी भी सदस्य में ये दम नहीं है कि वो amethi से स्मृति ईरानी जी के मुकाबले में लड़े, तो एक बात स्पष्ट है कि अब कांग्रेस पार्टी ने भी स्वीकार लिया है कि अब की बार 400 पार एनडीए के लिए और उत्तर प्रदेश में 80 में से 80 सीट आने वाली है। क्योंकि जो 5 वर्षों में amethi में स्मृति ईरानी जी ने मोदी जी और योगी जी के नेतृत्व में काम किया है, वो 50 वर्षों तक राहुल गांधी का परिवार amethi की जनता के लिए नहीं कर पाए। और इसीलिए जब amethi की जनता ने रिजेक्ट कर दिया तो राहुल गांधी जी वायनाड चले गए। अब वायनाड ने भी रिजेक्ट कर दिया है तो राहुल गांधी जो तथाकथित सेफ सीट मानकर Raebareli आए हैं, तो Raebareli के लोग भी इस बार ऐसे सांसद को चुनेंगे जो उनके बीच रहेगा, ना कि जो विदेशी दौरे पर निकल जाएगा। और जहां तक सवाल है के एल शर्मा जी का, जब मीडिया के कुछ बंधुओं ने के एल शर्मा जी से सुबह कहा कि आपका नाम घोषित हुआ है amethi से, प्रियंका जी और रॉबर्ट जी के आगे आपका नाम आया है, तो के एल शर्मा जी की जो प्रतिक्रिया थी, उस प्रतिक्रिया को देखकर मुझे तो कम से कम ऐसा लगा कि कहां फंसा दिया यार, ये उनके मन में था। तो इसको अंग्रेजी में कहते हैं स्केपगोट बनाना। के एल शर्मा जी को शुभकामनाएं। कम से कम राहुल गांधी जी जो दम नहीं दिखा पाए, के एल शर्मा जी दिखा पाएंगे, परंतु नतीजा वही होने वाला है, 80 में से 80 सीट भाजपा और एनडीए यूपी में जीतने वाली है।
शहजाद, जैसे कि राहुल amethi से नहीं लड़ रहे, क्या वजह है, काम नहीं किया या क्या है?
राहुल गांधी जी अपने आप को समझते हैं कि वो अहंकार के चलते और परिवार के नाम के चलते वो जहां से भी चाहे वो लड़ सकते हैं और जीत जाएंगे, परंतु क्योंकि amethi के लोगों के लिए उन्होंने कभी कोई काम किया नहीं और amethi से ज्यादा वो विदेश में, बैंकॉक से लेकर अन्य देशों में ज्यादा दौरे करते रहे। अब पिछले 5 वर्षों में हारने के बाद राहुल गांधी कितने बार amethi गए? 50 वर्ष में राहुल गांधी के परिवार ने amethi में अपना घर नहीं बनाया। दूसरी ओर स्मृति जी ने ऐसे 4 लाख लोगों के टॉयलेट बनवाए जिनके पास टॉयलेट नहीं थे, 3,80,000 लोगों के घर में नल से जल पहुंचाया, 1.5 लाख लोगों के तक इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन पहुंचाया, लगभग 1.5 लाख लोगों तक पक्के आवास पहुंचाए और स्मृति जी ने तो खुद का घर भी amethi में बनाया। तो आज जब देखा कि amethi और Raebareli दोनों जगह से इनकी राजनीतिक विरासत समाप्त हो चुकी है, इसलिए माताजी भी राज्यसभा के माध्यम से सदन पहुंची हैं और बेटा भी जो है वो Raebareli जैसी सेफ सीट जिसको वो मानते हैं वहां चले गए हैं। amethi से लड़ने की उनकी हिम्मत नहीं। और वैसे भी Rahul Gandhi ने amethi के वोटरों के बारे में कहा है कि amethi के वोटर्स को विषय समझ में नहीं आते, वो तो केवल कुछ और वोटर्स को समझ में आते हैं। तो जिस प्रकार की अपमानजनक टिप्पणियां उन्होंने amethi के वोटर्स के विषय में की है, शायद उनको आभास हो गया होगा कि amethi की जनता उन्हें इसके लिए माफ नहीं करेगी।